हे गाइस, स्वागत है आप सभी का themastersaheb पे। दोस्तों, lecturer की पद आ रही है। मैंने बार बार आपको बताया है कि अभी lecturer का पद हर government polytechnic college में निकाला जाएगा, हर गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर का भी निकलेगा। क्योंकि है क्या कि जो रेगुलर vacancy आनी है, जो रेगुलर vacancy आनी है बीपीएससी के माध्यम से, ठीक है, उसमें अभी बहुत देरी चल रहा है। उसमें क्या है कि सीट की स्वीकृति है वो हो गई है, सीट बता दिया गया है कि किस जगह कितनी सीट की आवश्यकता है और किस ब्रांच में कितनी सीट की आवश्यकता है, वो सारा स्वीकृति हो चुका है, ठीक है। लेकिन अभी क्या है कि इसके प्रोसेस में बहुत समय लग रहा है, जिसकी वजह से कॉलेज में क्या पठन पाठन का कार्य जो है स्लो हो गया है। तो इसीलिए अभी गेस्ट में जो है जो भी vacancy आ रही है हर कॉलेज में लगभग लगभग निकाला जा रहा है, ठीक है। उसी क्रम में ये जो government polytechnic college Bhojpur है, इसमें भी निकाला गया है। और इसमें क्या है दोस्तों कि इसमें आपको एक गूगल फॉर्म भरना होगा, एक गूगल फॉर्म भरना होगा जिसका लिंक मैं बताऊंगा कहाँ मिलेगा और डायरेक्ट आप कहाँ से जा सकते हैं, और उस फॉर्म को भी मैं दिखाऊंगा कि उस पर आपको क्या-क्या फिलअप करना है। अब इस गूगल फॉर्म को फिल करने के बाद वो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट जो होंगे, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट जो होंगे, उनको अगर वेबसाइट पे अपडेट करना हुआ तो वेबसाइट पे वो अपडेट करेंगे, और नहीं तो ईमेल के माध्यम से उनको बता दिया जाएगा कि किस डेट में उनका इंटरव्यू है, किस डेट में उनका वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है, उस डेट में जाके उनको इंटरव्यू देना होगा, ठीक है। तो अब इसमें दो तीन चीजें, ये तो बात हो गया प्रोसीजर का। दूसरा क्या है कि एआईसीटी के रूल के हिसाब से आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन बी या बीटेक होना चाहिए। अगर इसके ऊपर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप इसमें आपको फायदा मिलेगा, अगर आपको एक्सपीरियंस है तो भी फायदा मिलेगा, अगर आप पीएचडी कर रखे हैं तो भी आपको प्रेफरेंस मिलेगा। दूसरी चीज क्या है कि इसमें जो मानदेय मिलता है वो चौदह सौ रुपये पर क्लास के हिसाब से महीने का मैक्सिमम पैंतालीस हजार आपको दिया जा सकता है। तो ये मोटी-मोटी बातें हो गई यहाँ पे vacancy से रिलेटेड। अब चलते हैं हम लोग vacancy की तरफ, और मैं आपको इसके official website पे भी ले चलूंगा जहां देखेंगे क्या कुछ अपडेट हमारे पास अवेलेबल है या नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये हमारा राजकीय पॉलिटेक्निक भोजपुर का दिया हुआ है, जिसमें यहाँ पे इसका ईमेल आईडी दिया हुआ है और ये इसका वेबसाइट दिया हुआ है। पत्रांक संख्या छह सौ छह है, वॉक इन इंटरव्यू कराया जा रहा है, ठीक है, गेस्ट lecturer के लिए। इसमें कहा जा रहा है कि जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो अप्लाई करेंगे google form link, ये लिंक दिया हुआ। अब इसको आप मैनुअली टाइप भी कर सकते हैं, जैसा अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसको टाइप कर लीजिए स्क्रीनशॉट करके, या मैं बताऊंगा इसको कैसे आपको डायरेक्ट वहां पे पहुंचना है और क्या-क्या भरना है वो भी मैं बताऊंगा। ये तीस नौ दो हजार चौबीस से पहले आपको ऑन या और बिफोर, यानी तीस नौ तक आपको फॉर्म गूगल फॉर्म भर देना है, ठीक है। और कोई तरीका नहीं है एप्लीकेशन फॉर्म का, ठीक है। जो डेट इंटरव्यू का होगा वो अनाउंस किया जाएगा बहुत जल्द, और जो इंस्टीट्यूट है उसका वेबसाइट आपको रेगुलर अपडेट मिलेगा, उसको आपको देखते रहना है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि जब आपका इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन हो जाएगा तो जो जो डॉक्यूमेंट आपने इस गूगल फॉर्म में भरा है वो वो डॉक्यूमेंट आपको लेके वहां जाना पड़ेगा। और अगर उसमें अगर कॉलम नहीं होता, कॉलम देखेंगे हम लोग गूगल फॉर्म कैसा है उसके बाद। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो post आया है, सब्जेक्ट आया है, इसको समझ लीजिए।
ये पोस्ट गेस्ट lecturer का है, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, इकोनॉमिक्स के लिए और फिजिक्स के लिए। अब इकोनॉमिक्स के लिए आप बीकॉम को रख लीजिए और फिजिक्स के लिए बीएससी को रख लीजिए, ये मिनिमम है। इसके ऊपर अगर आपके पास एमकॉम या एमएससी है तो ज़्यादा अच्छा है, उसमें भी अगर आप नेट क्वालिफाई हैं तो आपको फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, एक्सपीरियंस क्वालिफिकेशन मैंने डीएसटी नॉर्म्स के हिसाब से आपको बता दिया है। डेट जो इंटरव्यू का होगा वो अनाउंस किया जाएगा उसके वेबसाइट पे और इंटरव्यू होगा government polytechnic college Bhojpur में। ठीक है, अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए, उस इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस को देख लीजिए। पहला है कि ये एंगेजमेंट पूरी तरीके से रिम्यूनरेशन बेस्ड है, यानी कि पर क्लास के हिसाब जो पैसा मिलता है उसी के हिसाब से, ये कोई फिक्स्ड सैलरी आपको यहाँ पे नहीं है। जितना आप क्लास लीजिएगा या कॉलेज जितना खुला रहेगा उसी के हिसाब को सैलरी आपको मिलेगी। रिम्यूनरेशन जो है रूल के हिसाब से, रूल मैंने बता दिया है कि चौदह सौ रुपये पर क्लास है। इंस्टीट्यूट के पास ये अधिकार मौजूद है कि वो इस एडवर्टीजमेंट को कभी भी कैंसिल कर सकते हैं बिना आपको कोई रीजन बताए हुए। सर्विस जो है आपका जो गेस्ट lecturer का होता है तो अनसेटिस्फैक्ट्री पाने पे आपको हटा दिया जाएगा और इंटरव्यू देने के लिए कोई खर्च नहीं मिलेगा। रिजर्वेशन जो स्टेट गवर्नमेंट, यानी कि अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो आपको रिजर्वेशन मिलेगा, उसके लिए आपको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट शो करना पड़ेगा और कास्ट सर्टिफिकेट शो करना पड़ेगा। अगर ओबीसी है तो ओबीसी एनसीएल शो करना पड़ेगा। ठीक है, फर्दर डिटेल के लिए GP Bhojpur के वेबसाइट पर विजिट कीजिए। तो ये डेटा हो गया, इसमें कुछ दिक्कत है तो आप कमेंट्स में बताइए। अब आइए प्रिंसिपल साहब के लेटर पे देखिए, यहाँ पे लेटर देखिए तेरह नौ को इशू किया गया है, छह सौ छह नंबर पत्रांक है, एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे दे दिया गया है, सारी डिटेलिंग दी हुई है जो मैंने अभी आपको समझाया है। इसमें वही सारी बात है, यहाँ पे देख लीजिए प्रिंसिपल सर का साइन किया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे प्रिंसिपल सर का साइन किया हुआ है। ठीक है, अब आइए हम इसके official website पे चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ वहाँ पे हमें मिलता है। ये इसका official website है GP Bhojpur का, मैंने उतना ही स्क्रीन लिया जितना हमारे काम का, इसलिए मैं फुल स्क्रीन मैंने नहीं लिया है। ठीक है, जब आप इसको नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, ये मिल तो यहाँ साइड में भी जाएगा, लेकिन नीचे की तरफ जब आप स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा नोटिस का सेक्शन। यहाँ पे देखिए Google form link for guest lecture interview, guest lecture interview के लिए गूगल फॉर्म 21 सितंबर को अपडेट किया गया है। ठीक है, और मैं आपको वीडियो जो है 22 तारीख को आपको बना रहा हूँ। ठीक है, तो अपडेट किया जा रहा है। यहाँ पे जब क्लिक कीजिएगा तो ये इस तरीके का कुछ इंटरफेस आपको खुलेगा। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा गूगल फॉर्म के लिए तो फिर आपको ये गूगल फॉर्म इस तरीके से ओपन होगा। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे नेम ऑफ द कैंडिडेट आपको लिखना है सबसे पहले, उसके बाद आपको अपना एक ईमेल आईडी डालना है जिसपे आपको नोटिफिकेशन जाएगा। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है एज पर द सर्टिफिकेट्स. यहाँ पे जेंडर आपका क्या है, मेल फीमेल या अदर, फादर नेम यहाँ पे डालना है, कैटेगरी क्या होगी आपकी, यहाँ पे देख लीजिए unreserved, B C, W S, E B C, S C, S T, जो भी आपका कैटेगरी है उसको आप यहाँ पे चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको भरना है। फिर यहाँ पे नीचे आपको यहाँ पे ब्रांच है, किस ब्रांच के लिए आप भर रहे हैं यहाँ पे दिया हुआ, उसको सिलेक्ट कीजिएगा। टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे लगाना है, अपलोड करना है। एक एमबी से ज़्यादा का पीडीएफ नहीं होना चाहिए या मार्कशीट, लेकिन मैं कहूँगा कि आप सर्टिफिकेट लगाइए क्योंकि वो आपके जन्म तिथि जो होता है उसको भी प्रूव करता है, ठीक है। उसके नीचे आइएगा। अच्छा एक चीज और देखिए, यहाँ पे रेड कलर का दिया हुआ ये डिनोट करता है मैंडेटरी, कि इसको हर हाल में आपको करना है, ठीक है। उसका बीटेक ग्रेजुएशन मार्कशीट सर्टिफिकेट यहाँ पे देखिए स्टार लगा मैंडेटरी, यहाँ पे आपको डाल देना मार्कशीट या सर्टिफिकेट। मैं कहूँगा कि आप जो है पीडीएफ ऐसा बनाइए जिसमें अगर बीटेक है आप तो एट सेमेस्टर का जो लास्ट वाला मार्कशीट होता है वो प्लस आपका सर्टिफिकेट, अगर सर्टिफिकेट नहीं निकाला है तो प्रोविजनल उसका ए, मतलब जोड़ के एक पीडीएफ बनाइए, यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। अगर बीएससी वाले हैं या बीकॉम वाले हैं तो वो भी वही कीजिए, मार्कशीट सबको स्कैन कीजिए और सर्टिफिकेट को सबको एक पीडीएफ बनाइए और यहाँ पे अपडेट कर दीजिए, ठीक है, ताकि उनको आसानी। अब देखिए यहाँ पे एमटेक या पोस्ट पीजी के लिए यहाँ पे मांगे हैं, लेकिन यहाँ पे स्टार नहीं है, मतलब कि मैंडेटरी नहीं है। अगर आपके पास है, अगर आपने एमटेक कर रखा है या पीजी कर रखा है तो आपको प्रीफरेंस मिलेगा, मैंने पहले बताया। यहाँ पे पीएचडी सर्टिफिकेट है, ये भी यहाँ पे स्टार नहीं लगा हुआ, आप नहीं भी कीजिएगा, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्म भराएगा, ठीक है, लेकिन है तो फायदा मिलेगा। यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है अगर बिहार के रहने वाले हैं। यहाँ पे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जो है आपको करना है अपलोड, ठीक है। और यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना है फादर का, आपका नहीं। अगर आप एम्प्लॉय हैं, कहीं पे काम कर रहे हैं तब आपका होगा। अगर आप स्टूडेंट हैं, अभी भी तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे फादर का, देखिए यहाँ पे स्टार नहीं लगा हुआ। अगर आप बिहार के बाहर के रहने वाले हैं तो जरूरी नहीं है यहाँ पे आपको अप्लाई करने का, ठीक है। यहाँ पे एक फोटो, यहाँ पे एक सिग्नेचर और यहाँ पे आईडी प्रूफ में आप Aadhaar card, voter ID, PAN card या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट कोई भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे सबमिट कीजिएगा, फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। तो ये था गूगल फॉर्म। इसका डायरेक्ट लिंक भी आप, एक तो प्रोसेस है कि आप इसके वेबसाइट पे जाइए, यहाँ से क्लिक करके अपना आप यहाँ से चले जाइए, एक प्रोसेस ये है। दूसरा प्रोसेस ये है कि मैं इसका डायरेक्ट लिंक जो है, मैं इसका डायरेक्ट लिंक आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन दे रखा है, या डिस्क्रिप्शन में ही एक डायरेक्ट लिंक भी मैंने डाल दिया है, वहां से भी आप डायरेक्ट जाके इसको एक्सेस कर सकते हैं, वहां से भी आप फॉर्म भर सकते हैं। बाकी कोई डाउट आ रहा है, कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं इसे कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर सकूं। Thank you very much.